एक तरफ pawan singh नेता बनने की तैयारी कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर pawan singh की पत्नी ज्योति सिंह दिन रात कोर्ट का चक्कर लगा रही हैं ताकि जल्दी से जल्दी उनको pawan singh जैसे इंसान से छुटकारा मिल सके और वो अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से अपनी चैन से जी सके। ये हम बिल्कुल नहीं कह रहे हैं, ये खुद pawan singh की पत्नी ज्योति सिंह ने मीडिया में आकर कहा है। बाकी हम तो ये बताने आए हैं कि जो pawan singh नेता बनने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, जो पवन लाखों करोड़ों लोगों के दिल में बसते हैं, जिस पवन को लोग अपना आदर्श मानते हैं, भगवान की तरह उनको पूजते हैं, जिसको लोग पावर स्टार कहते हैं, उस पावर स्टार की पत्नी कैसे न्याय की भीख मांग रही है, कोर्ट द्वारा इधर उधर घुमाई जा रही है। pawan singh के खिलाफ कई सबूत लेकर कभी आरा कभी बलिया के कोर्ट में चक्कर लगा रही है ताकि वो pawan singh को कोर्ट में गलत साबित कर सके। बाकी हम तो ये बताने आए हैं कि जो pawan singh अपने नए नए गाने के लिए लॉन्चिंग पार्टी कर रहे हैं, बड़े-बड़े मीडिया हाउस को इंटरव्यू दे रहे हैं, लंदन जाने की तैयारी कर रहे हैं, लखनऊ में ही रहकर अपनी फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं, वो pawan singh बड़ी चालाकी से कैसे आसानी से झूठ बोलकर कोर्ट में सुनवाई पर जाने से मना कर देते हैं। बाकी ज्योति सिंह सही हैं या pawan singh गलत, हम ये बात, बात करने नहीं आए हैं। हमको इससे भी कोई मतलब नहीं है कि ज्योति सिंह ने pawan singh के ऊपर जो भी आरोप लगाए हैं वो सही है या गलत, इनका रिश्ता क्यों खराब हुआ, कैसे खराब हुआ, ये बताने और ये जानने में हमको कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन हम बताएंगे कि pawan singh ने अपनी पत्नी ज्योति सिंह को इतना मजबूर कर दिया है कि जो ज्योति सिंह शादी के छह साल तक कभी मीडिया में नजर नहीं आई थी, वो ज्योति सिंह अब मजबूर होकर pawan singh के खिलाफ मीडिया में आकर बात कर रही हैं। हम बताएंगे कि pawan singh कैसे लड़कियों को परेशान करते हैं, कैसे लड़कियों को मजबूर करते हैं, उनको प्रताड़ित करते हैं। हम समझाएंगे कि कोई लड़की pawan singh के खिलाफ बोलने के लिए क्यों मजबूर हो जाती है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। pawan singh और ज्योति सिंह की शादी को पांच से छह साल हो चुके हैं, लेकिन आज तक कभी भी ज्योति सिंह मीडिया में नहीं आई थी। लेकिन कल से ज्योति सिंह का एक इंटरव्यू सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें ज्योति सिंह पहली बार अपने और pawan singh के रिश्ते पर खुलकर बोलती हुई नजर आ रही हैं। जिसमें ज्योति सिंह कहती हैं कि आज कोर्ट में सुनवाई थी, लेकिन हर बार की तरह इस बार भी इस सुनवाई को टाल दिया गया है। अगली सुनवाई का डेट सत्रह सितंबर दिया गया है। ज्योति अपने इंटरव्यू में कहती हैं कि pawan singh कभी भी सुनवाई पर नहीं आते हैं, वो कभी अपने एक्सीडेंट का बहाना बना देते हैं तो कभी अपने काम का। और इससे पहले कई बार ज्योति सिंह के वकील ने भी मीडिया में आकर कहा है कि जब भी कोर्ट द्वारा pawan singh को सुनवाई के लिए बुलाया गया है तो pawan singh हर बार कोई ना कोई नया बहाना बना देते हैं, लेकिन कोर्ट में कभी भी हाजिर नहीं होते हैं और अपने जगह अपने वकील को भेज देते हैं। अब ये सब सुनकर और जानकर कहीं ना कहीं Bhojpuri कॉमेडियन बीआईबी विजेंद्र सिंह की वो बात सच्ची लगने लगती है जब उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा था कि pawan singh जानबूझकर ज्योति सिंह से तलाक नहीं लेना चाहते हैं, क्योंकि पवन अगर ज्योति सिंह से तलाक ले लेंगे तो घर वाले उन पर फिर से शादी करने का दबाव बनाएंगे, पवन अगर फिर से शादी कर लेंगे तो वो अपने पारिवारिक जीवन पर ध्यान देने लगेंगे, ऐसे में उनके साथ रहने वाले लोग pawan singh के पैसे पर ऐश नहीं कर पाएंगे।
बाकी हमको एक बात समझ नहीं आती है कि pawan singh के पास फिल्म की शूटिंग करने का टाइम है, गाना लाने का टाइम है, गाने की लॉन्चिंग पार्टी करने का टाइम है, Bhojpuri क्रिएटर्स के साथ रील बनाने का टाइम है, किसी बड़े मीडिया हाउस के सोफे पर बैठकर इंटरव्यू देने का टाइम है, दिल्ली में जाकर बीजेपी के बड़े बड़े नेता मंत्रियों से मिलने का टाइम है, अपने आरा जिला में हेलीकॉप्टर से उतरने का टाइम है, लेकिन उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो सुनवाई पर आ सके। pawan singh को आरवी न्यूज को इंटरव्यू देना जरूरी लगता है, किसी एंकर को अपनी बचपन की कहानी सुनाना जरूरी लगता है, अपने यूट्यूबरों को सम्मान देना जरूरी लगता है, नई नई लकीर खींचना जरूरी लगता है, अपने नाम के आगे जी लगवाना जरूरी लगता है, लेकिन अपने तलाक मामले पर कोर्ट में आकर वकीलों से मिलना, इस मामले पर बातचीत करना, अपनी पत्नी ज्योति सिंह की पक्ष सुनना, उनकी बातों को सुनना उनको जरूरी नहीं लगता है। इसका मतलब तो यही निकलता है कि पवन जानबूझकर ज्योति सिंह को परेशान कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि ज्योति सिंह और उनका तलाक का मामला कोर्ट में उलझ कर रह जाए और कोर्ट की तरफ से इस मामले पर कोई भी फैसला ना आए, वरना pawan singh जिस दिन चाह जाएंगे उनको एक दिन के अंदर इस मामले पर फैसला मिल जाएगा। पवन ज्योति एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। लेकिन लड़कियों को परेशान करने में उनको खूब मजा आता है। लड़कियों को परेशान करना, उनको टॉर्चर करना, अपनी पैर की जूती समझना pawan singh की पुरानी आदत रही है, क्योंकि अपनी सारी पावर तो उनको ऐसे ही लोगों पर दिखाना होता है। खैर, वो तो शुक्र है कि अक्षरा सिंह की तरह Jyoti Singh Bhojpuri इंडस्ट्री में काम नहीं करती हैं, वरना अब तक pawan singh Jyoti Singh को इंडस्ट्री से उखाड़ फेंकते, उनके घर में घुसकर गोली मारने की धमकी दे चुके होते, पटना के किसी रूम में चार दिन तक बंद करके पवन अब तक तीसरी शादी कर चुके होते। बाकी आप इस पर क्या राय रखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।